ग्रोमिट एडी विटमिन बेबी ओयल पच्चों की हड्डिया और मास पेशियों की मस्बूती के लिए बहुत सरूर है और हाँ नकालों से साफदान रहें ग्रोमिट देखकर खरी गया में रेप की अमानविय घटना पर सियासत करने पहुँझे आजडी के नेता खुश शैतान बन गए हैवानियत की शिकार बनी नाबालिक लड़की राज़त के नेताओं के सामने रोती गिरगिराती रही लेकिन आजडी के नेता सैक्रो लोगों की मौजूदगी में जवर जारखन में रगुवराज में भूग से मौत का सिलसिला लगाताय जारी है पिछले एक महीने में भूग से दो मौत के बाद अब एक और मामला रामगर में सामने आया है बताया जाता है कि मांडू प्रखन के रहने वाले चिंतामन मलहार की मौत कतित तोर पर भूग की वज़े से हुई है जानकारी मिलने के बार इलाके के अधिकारी मौके पर पहुचे और परिवार को अनाज के साथ 5,000 रुपे दिये और मामले को तूल ना देने की बात कही है यह मौका पहला नहीं है पिछले एक साल में सूबे में भूग से 5 लोग की मौत हो चुकी है पलामो में आस दिन दहारे 54,000 रुपे की लूट की वारदात को अन्जाम दिया गया दरसल डाल्टन गंज आईसी ऐसी बैंक से रुपे निकाल कर कैश वैं तक जा रहे कर्मियों को अपरादियों ने अपना निशाना बनाया डाल्टन गंज के जिला स्कूल चौक के नजदीक इस वारदात को अन्जाम दिया गया सुचना मिलने के बाद पुलिस ने पूरे इलाके की घिराबंदी कर लूटेडो की तलाश तेज कर दी है सीमा पार से लगतार जारी आतंकी घटनाओं के भी सुरक्षा बलो को खबर मिली है कि इस बार आतंकी अमरनाथ यात्रा को निशाना बना सकते हैं खुफिया विभाग के सुचना के बाद ग्रिम अंत्रालर ने सुरक्षा एजेंसियों को सतर्क रहने को कहा है बतादे के इस बार आतंकी आत्रा 28 जुन से शुरू है जिसे लेकर सुरक्षा के तगड़ी इंतिजाम देखने को मिलेंगे जामतारा के फतेपुर में इन दिनों डाइरिया का प्रकोप देखा जा रहा है पिछले 10 दिनों में डाइरिया की वज़े से 200 से अधिक लोग बिमार हुए है गंभी रूप से बिमार लोगों को इलाज के लिए इस्पताल में भर्ती कराया गया है साथी प्रशाशन की टीम इलाके में कैम कर हालात का जायजा ले रही है बताया जाता है कि इलाके में पीने के लिए साफ पानी की कमी के कारण बिमारी ने लोगों को अपनी चपेट में ले लिया गोपाल गर्ज में गौर अक्षा के नाम पर गुंटागर्दी की नई तस्वीरे सामने आई है बताया जाता है कि उत्तर प्रदेश से मवेशी लेकर आ रहे दो तसकरों को पहले तो ग्रामीनों ने बंधक बनाया फिर कमरे में बनकर उनकी पिटाई करने शुरू कर दी जानकारी मिनने के बाद पुलिस मौके पहुँचे और घ्याल तसकरों को मुक्त कराई लाज के लिए स्पताल में भर्दी कराया गया फिलाल पुलिस ने पिटाई की वारदात में शामिल लोगों की खिलाफ करवाई शुरू कर दी है रादस्तान से चली धूल भरी हवा से उत्तरी भारत के मैदानी भाग के आकाश में भी धून दिख रही है इसका सीधा असर अब बिहार के पटना समेता अस्पास के शहरों में देखा जा रहा है पटना के अस्मान में आज़ धूल करों की परद देखी गई पटना मौसर भाग केनर के राग्यानी का कहना है कि तेज़ पच्छवा हवा अपने साथ धूल करों को लेकर आई है जिसे प्रदेश का आकाश धूल से भर गया है बिहार के शेकपूरा में आज दोफर विशाक्त प्रिशात खाने से 40 से अधिक लोग बिमार हो गए बिमार लोगों में जारतर बच्चे शामिल हैं वहीं सबी बिमार लोग को इलाज के लिए सदर अस्पतान में भरती कराया गया है जहां सबी की हालत खत्रे से बाहर बताई जारी है बेगू सराय में आग लगने से साथ घर जलकर खाक हो गया बताया जाता है कि सुन बरसा तिलाठी गाओं में खाना बनाने के दौराने घर में आग लगी और देखते ही देखते तेजी से फैली और आसपास की घरों को भी अपने चपेट में ले लिया घटना के बा सवार टेंपू में सवार चार लोगों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया जबकि छे लोग गंफी रूप से घायल हुए जानकारी के मुताबिक टेंपू में सवार सभी आत्रेकी परिवार के हैं जो बेगू सराय के जंटिया से गंगा असना कर घर लोट रहे थे केंजिया सिक्षा सचीवा नियस्वरूप के जार्खन दोरे के बाद राजी सरकार ने ये साफ किया है कि अगले तीन महीने के अंदर आज में 17,000 असना तक पर सिक्षित सिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी सरकार ने बताया कि इसके लिए बकाइदा चैन प्रक्रिया जारी है जिसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा राजी के खराब सिक्षा व्यवस्था पर केंजिया सिक्षा सचीव ने नाराज़गी जताते हुए जार्खन को 36 गर्ष से सीख लेने की बात कहीं रुपे में गिरावट का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है शुक्रवार को डॉलर के मुकाबरे रुपे एक बार फिर 60 के अस्तर को पार कर गया रुपे में आई इस गरावट की वज़़ से आने वाले दिनों में चीजें महिंगी होंगी बड़ा जा रहा है कि इसका सबसे ज़्यादा असर खाने पिने की चीजों पर देखने को मिलेगा परस एक बटन दबाए और जीते जेरोई नाम मोबाइल, घडिया, चांदी के सिक्के और जेरोई नाम परस रिपोर्टरस 11 को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाए और बन जाए विजेता अब आप भी बने रिपोर्टर और भेजे अपनी खबरे तिर्फ रिपोर्टरस 11 पर सच दिखाने की ताकत रखते हैं हम अगर आपके अंदर है कुछ करने का दम तो हम से चुड़े